हेलो, मेरा नाम है नवाब और आप देख रहे हैं rsmclever. तो आज हम कंपेयर करने जा रहे हैं Vivo V20 versus Samsung Galaxy m51। आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम इन दोनों ही फ़ोन्स के डिस्प्ले और design से शुरू करेंगे। बात करें इन दोनों ही फ़ोन्स के डिस्प्ले की, तो V20 में आपको मिलता है 6.44 इंच का डिस्प्ले और वहीं m51 में आपको मिलता है 6.7 इंच का सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले, जो कि V20 से बेटर डिस्प्ले है, बेटर व्यू आपको मिलेगा m51 में। और यहाँ आपको रेजोल्यूशन मिल जाता है thousand eighty into two thousand four hundred का रेजोल्यूशन, और वहाँ m51 में भी आपको मिलता है thousand eighty into two thousand four hundred का रेजोल्यूशन। और बात करें design की, तो V20 में आपको मिलता है यू शेप नॉच और वहीं m51 में आपको मिलता है पंच होल डिस्प्ले। और प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ अभी कोई V20 में कोई प्रोटेक्शन मेंशन नहीं है। मे बी आपको यहाँ गोरिल्ला ग्लास 5 और 6 शायद आपको मिल जाए। और m51 में आपको मिल जाता है गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन। बात करें फिंगरप्रिंट की, तो यहाँ आपको मिलता है वी vivo V20 में अंडर डिस्प्ले, और वहीं सैमसंग गैलेक्सी m51 में आपको मिलता है साइड साइड माउंटेड। और बात करें वजन की, तो यहाँ आपको मिलता है V20 में 171 ग्राम और सैमसंग गैलेक्सी m51 में आपको मिलता है 203 ग्राम। तो उसके Vivo V20 के कंपेयर में m51 थोड़ा सा बल्कि है। और अब हम देखेंगे इन दोनों ही फ़ोन्स के कैमरास को। तो V20 में आपको मिल जाता है ट्रिपल रियर कैमरा और m51 में आपको मिलता है क्वाड कैमरे का सेटअप, जो कि Vivo V20 का कैमरा आता है main camera 64 megapixel wide angle lens, और वहीं आपको सैमसंग गैलेक्सी m51 में भी आपको सेम कैमरा मिलता है 64 मेगापिक्सल का। और बात करें सेकंड कैमरा की, तो वीवो में आपको मिलता है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, और वहीं सैमसंग में आपको बेहतर मिलता है जो कि 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है। और यहाँ थर्ड कैमरा मिलता है आपको V20 में 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, और वहीं वीवो m51 में आपको मिलता है 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। और यहाँ आपको Vivo V20 में कोई कैमरा मेंशन नहीं है, कोई कैमरा है नहीं, ये ट्रिपल रियर कैमरा का सेटअप है, तो तीन ही कैमरा आपको मिलेगा। और m51 में यहाँ 5 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस आपको मिल जाता है। और यहाँ आप इस पर Vivo V20 पे आप फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं एट थर्टी एफ पी एस, और m51 में भी आप same camera same video record कर सकते हैं फोर के एट थर्टी एफ पी एस। बात करें सेल्फी कैमरा की, तो यहाँ आपको मिल जाता है V20 में 44 मेगापिक्सल का कैमरा, और यहाँ m51 में आपको मिलता है 32 मेगापिक्सल का कैमरा। आइए देखते हैं इन दोनों फ़ोन्स के प्रोसेसर को। तो Vivo V20 में आपको मिल जाता है दो कोर मिलता है आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड है और बाकी के छः कोर आपको मिलते हैं 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे। और वहाँ m51 में आपको मिलता है दो कोर मिलता है 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड और बाकी का छः कोर आपको मिलता है 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड। बात करें इनके जीपीयू की तो यहाँ आपको मिल जाता है अड्रीनो 618 का जीपीयू, m51 में भी आपको मिलता है अड्रीनो 618 का जीपीयू। बात करें चिपसेट की तो यहाँ आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन 720G जो कि 8 नैनोमीटर पे बेस्ड है। और वहाँ आपको मिलता है M forty, m51 में स्नैपड्रैगन 730G जो कि 8 नैनोमीटर पे बेस्ड है। एंटुटू स्कोर की बात करें तो यहाँ आपको 720G में आपको मिल जाएगा 2.50 लाख के करीब ये स्कोर करता है, जो कि गेमिंग में आपको बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देने वाला है। लेकिन यहाँ m51 में जो प्रोसेसर है वो काफ़ी बेहतर है, जो कि स्नैपड्रैगन 730G का प्रोसेसर है, जो आपके बहुत ही स्मूथ और एक्सपीरियंस देने वाला है। ये स्कोर करता है 2.76 लाख का। बात करें रैम वेरिएंट की तो यहाँ आपको V20 में मिलता है सिर्फ एक ही variant, eight G B RAM, one twenty eight G B internal storage. और यहाँ आपको m51 में मिलता है दो वेरिएंट, एक है six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ और दूसरा eight G B RAM one twenty eight G B internal storage के साथ। तो बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो v20 में आपको मिलता है एंड्रॉयड 11 का सपोर्ट और वहीं m51 में आपको मिलता है एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट जो कि वन you I based है। और अब देखते हैं इन दोनों फ़ोन्स के बैटरी को, तो v20 में आपको मिलता है फोर थाउजेंड एम एच का बैटरी और यहाँ आपको मिलता है m51 में सेवन थाउजेंड एम एच का बैटरा। <laughs> इसे बैटरी कैसे कहेंगे यार, इतना बड़ा बैटरी होता है। तो फिर भी परफॉर्मेंस आपको बहुत ही अच्छा देगा डे टू डे लाइफ में m51। बात करें फास्ट चार्जिंग की तो यहाँ v20 में आपको मिलता है 33 वाट का फास्ट चार्जर और वहाँ m51 में सेवन थाउजेंड एम एच बैटरी होने के बावजूद 25 वाट का चार्जर मिला। बात करें इन दोनों फ़ोन्स के प्राइसिंग की तो Vivo V20 आपको मिलता है जो कि कल लॉन्च होने वाला है चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। और अभी Samsung galaxy m51 का जो प्राइस है वो अभी फ्लिपकार्ट पे सेल पे चल रहा है, जिसका प्राइस आपको मिल जाएगा बाईस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। और ऐसी नॉर्मल डे में ये फ़ोन पच्चीस हज़ार के करीब होता है, तो अभी आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। ओवरऑल कौन सा फ़ोन बेस्ट निकल के आता है ये आपको डिसाइड करना है और ऑन पेपर मैंने सब कुछ आपको साफ-साफ दिखा दिया है।
मेरे हिसाब से अगर आप बात करें तो Samsung Galaxy M fifty one best choice है, क्योंकि यहाँ आपको मिल जाता है बेटर प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 730G का और पंच होल डिस्प्ले जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, फ़ोन को थोड़ा अच्छा लुक देता है। और साथ में आपको मिल जाता है सेवन थाउजेंड एम एच का बैटरी, साथ में आपको मिलता है सैमसंग की ब्रांडिंग और पावर पैक के साथ ये फ़ोन आपको मिल जाता है Galaxy m51। तो बेटर चॉइस है सैमसंग galaxy m51। तो गाइस अगर आपको इस वीडियो से ज़रा सा भी हेल्प हुआ हो तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें और मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में। Thanks for watching.